नमस्कार साथियों, वंदे मातरम। बात करेंगे दोस्तों nursing officer भर्ती 2023 की जो विज्ञप्ति है और बड़ी खुशखबरी जो है आ चुकी है। आप देख सकते हो ये नोटिफिकेशन है वो जारी किया गया है चिकित्सा विभाग के द्वारा, यानी कि सीफू के द्वारा ये वैकेंसी निकाली गई। आप देख सकते हो पाँच पाँच दो हज़ार तेईस, काफ़ी दिनों से आपको जो है इस भर्ती का इंतज़ार था और वो घड़ी आपकी आ चुकी है। हमने आपको पहले ही कहा था कि चार बजे शाम तक जो है नोटिफिकेशन आ जाएगा, लेकिन किसी कारणवश ये नोटिफिकेशन साढ़े पाँच बजे के आसपास साइट पे डाला गया है। इसी को देखते हुए दोस्तों आप देख सकते हो ये चिकित्सा विभाग की nursing officer भर्ती 2023 का जो है नोटिफिकेशन आ चुका है। यह पद स्थायी है, यहाँ पे आप देख सकते हो यह पद स्थायी है, इनमें कमी वृद्धि भी की जा सकती है। बाद में आपकी जो है पदों की बढ़ोतरी भी आपको देखने को मिल सकती है। छः हज़ार नौ सौ इक्यासी पद जो है आपके और उनचालीस पद जो है शहरिया बैकलॉग कैटेगरी के हैं। ठीक है दोस्तों, नॉन टीएसपी के है छः हज़ार नौ सौ इक्यासी और उनचालीस पद जो है टीएसपी एरिया के है। इस प्रकार से आप देख लीजिएगा, सारी चीज़ें यहाँ पे मेंशन की गई है। छः हज़ार नौ सौ इक्यासी पहले भी हमने इसका जो है वीडियो आपको पदों का विवरण का वीडियो बना करके बता दिया था। और यहाँ पे आप देख सकते हो विशेष योग्य जन के लिए है, सामान्य महिला विधवा सबके लिए यहाँ पे अलग अलग जो है कैटेगरी वाइज आप अपने पदों का विवरण देख सकते हो दोस्तों। इसी प्रकार भूतपूर्व सैनिकों के लिए आप देख सकते हो यू आर है तीन सौ चौदह है, एस सी के लिए एक सौ अड़तीस है। और बारह जिले की जो शहरी आदिम जाति यानी कि जो टीएसपी एरिया के है उनमें सामान्य के बीस पद है, महिला सामान्य के सोलह है, विधवा के तीन है, यानी टोटल जो है उनचालीस पद है बैकलॉग के। इसी को लेकर के आप देख सकते हो यहाँ पे साफ कहा गया है कि केवल राजस्थान राज्य के मूल निवासी ही इसमें आवेदन कर सकते हैं। और यहाँ पे दोस्तों राजस्थान राज्य के मूल निवासी पिता के नाम से जारी किया हुआ मूल निवास प्रमाण पत्र, विशेष मूल निवास प्रमाण पत्र अपलोड करें। दोस्तों मूल निवास प्रमाण पत्र जो है आपको पिता के नाम से बनवाना है। ठीक है दोस्तों, और इसी के अलावा आप देख सकते हो काफ़ी लंबा चौड़ा पीडीएफ ये रहने वाला है। और इसी के अनुसार ये देखिए दोस्तों आप देख सकते हो इसमें जो है हमने जो है विस्तृत रूप से इसको पूरा समझ लिया है और किस आधार पे जो है इसकी मेरिट तैयार होगी, सारी चीज़ें। शैक्षणिक योग्यता की अगर बात करें नर्सिंग ऑफिसर के पद की तो आपके पास दोस्तों ये देखिए सीनियर सेकेंड यानी ट्वेल्थ का जो है ट्वेल्थ पास और जीएनएम कोर्स आपके पास होना चाहिए और आरएनसी का रजिस्ट्रेशन आपके पास से होना चाहिए। आरएनसी का जो है रजिस्ट्रेशन जो है आप देख लीजिएगा दोस्तों किस प्रकार से है। अंतिम तिथि ये देखिए पंजीयन के अभाव में पंजीयन संबंधी अन्य कोई दस्तावेज मान्य नहीं होगा। अभ्यर्थी का ऑनलाइन आवेदन की अंतिम तिथि तक राजस्थान राज्य नर्सिंग कौंसिल में पंजीयन होना अनिवार्य है। दोस्तों आवेदन की जो अंतिम तिथि है, यानी कि जो अंतिम तिथि है उससे पहले पहले आपका आरएनसी का राजस्थान नर्सिंग कौंसिल का जो है पंजीकरण होना अति आवश्यक है। उसके बाद का बना हुआ मान्य नहीं किया जाएगा, साफ तौर पे यहाँ पे लिखा गया है। इसी के अलावा दोस्तों आपको जो है नर्सिंग ऑफिसर हेतु जो वेतन है वो मिलेगा, एल इलेवन के हिसाब से आपको वेतन मिलेगा छब्बीस हज़ार पाँच सौ रुपये आपका जो है वेतन यहाँ पे सैलरी आपकी रहने वाली है। इसी के अलावा आपकी जो है न्यूनतम अगर आयु की बात करें तो 18 साल रहेगी, अधिकतम आयु की अगर हम बात करें तो 40 वर्ष आपकी रहने वाली है। आयु की गणना जो है एक एक दो हज़ार चौबीस को जो है आधार मानकर, यानी 1 जनवरी 2024 को आधार मानकर ये आयु की गणना आपकी की जाएगी। और इसी के अनुसार आप देख सकते हो आवेदक जन्म तिथि हेतु सेकेंडरी की अंक तालिका की फोटोकॉपी, अंक तालिका में जन्म तिथि अंकित न होने पर सेकेंडरी परीक्षा उत्तीर्ण करने का प्रमाण पत्र आपके पास होना अति आवश्यक है। ठीक है दोस्तों, और इसी के अलावा आप देख सकते हो यो आयु की हमने आपको क्लियर कर दी है। और ये दोस्तों इस प्रकार से आपको छूट मिलने वाली है कि जो है पाँच वर्ष की छूट मिलेगी। सामान्य वर्ग की जो महिला है उनको भी पाँच वर्ष की है, यहाँ पे दस वर्ष की है जो S C S T category वाले हैं उनको। ठीक है दोस्तों, इस प्रकार से आपको छूट भी दी गई है। ये सारी चीज़ें आप देख सकते हो, काफ़ी लंबा चौड़ा पीडीएफ है। और चयन की जो आपकी प्रक्रिया रहने वाली है उसमें दोस्तों जो है आपकी जो है शैक्षणिक योग्यता में जो है व्यावसायिक और शैक्षणिक योग्यता के सत्तर प्रतिशत और अनुभव के तीस प्रतिशत आपके यहाँ पे जोड़ करके ये मेरिट आपकी तैयार की जाएगी। और डेढ़ गुना अभ्यर्थियों को, ये देखिए दोस्तों, डेढ़ गुना अभ्यर्थियों को जो है दस्तावेज सत्यापन हेतु आपके बुलाया जाएगा, डेढ़ गुना अभ्यर्थियों को। ठीक है दोस्तों, इस प्रकार से दस्तावेजों का सत्यापन का जो है यहाँ पे दिया गया है, क्या क्या चीज़ें आपको जो है बना करके रेडी रखनी है। ये देखिए दस्तावेज सत्यापन का पूरा पीडीएफ यहाँ पे आपको मिल जाएगा दोस्तों, काफ़ी लंबा चौड़ा पीडीएफ है। और दोस्तों सारी चीज़ें हमने आपको क्लियर की है। पाँच तारीख से आपके यानी आज से शाम चार बजे से फॉर्म भरना शुरू हो जाएंगे और जून चार जून 2023 तक रात्रि बारह बजे तक ये लिंक आपका ओपन रहेगा, यानी कि चार जून तक आप इसका फॉर्म भर सकते हो। और फॉर्म भरने में कोई भी गलती किंतु परंतु ना करे दोस्तों। ये देखिए आवेदन त्रुटि संशोधन करने हेतु फिर भी अगर आपको समय तो दिया जाएगा, लेकिन आप अपने नज़दीकी मित्र पर जाकर के स्वयं जो है इस फॉर्म को भरवावे, आराम से देख करके फॉर्म भरवावे, जल्दीबाजी वाला काम ना करे दोस्तों, क्योंकि दोस्तों ये फॉर्म एक बार भर जाएगा तो फिर आपको काफ़ी समस्या आएगी अगर आप गलत कुछ भी करते हो तो। यहाँ पे ऑनलाइन फॉर्म भरने की जो है सारी चीज़ें मेंशन की गई है। और इसी के अलावा से दोस्तों आप देख सकते हो जो एप्लीकेशन आईडी और जो आपकी एसएसओ आईडी वगैरह जो भी आपको दी जाती है उनको आप बिल्कुल संभाल करके रखिएगा, क्योंकि आगे की जो प्रक्रिया रहेगी उनमें आपको वो चीज़ें काम में आएगी। ठीक है दोस्तों, इस प्रकार से सारी चीज़ें ध्यान में रखिएगा। उसके बाद भी पूरे फॉर्म को चेक करने के बाद ही आप सब जो है इसको सबमिट करवाएगा। और ये देखिए दोस्तों, काफ़ी लंबा चौड़ा ये पीडीएफ है और इसमें जो है आप देख सकते हो दस्तावेज सत्यापन जो अपलोड करने की जो है दिशा निर्देश यहाँ पे दिया गया है। ये देखिए दोस्तों, आवेदक को नवीनतम रंगीन फोटो अधिकतम छः माह से ज़्यादा पुरानी आपकी फ़ोटो नहीं होनी चाहिए। और इसी के अलावा दोस्तों आपका जो है फोटो में चेहरा पूर्ण दिखना चाहिए और सामने से स्पष्ट दिखे, कम से कम 50 प्रतिशत जगह घेरना चाहिए। यानी कि आपकी फ़ोटो के बाद में भी आसपास की जो है थोड़ी बहुत जगह कवर में होनी चाहिए, ऐसा नहीं कि केवल आपकी फ़ोटो ही दिखे। और फोटो में आवेदक का जो है चेहरा और सिर किसी भी कपड़े, छाया या बालों से ढका हुआ नहीं होना चाहिए। यानी कि आवेदक का जो सिर, आँख, नाक, कान, ठोड़ी स्पष्ट रूप से दिखनी चाहिए। यहाँ पे साफ कहा गया, यदि आप चश्मा पहनते हो तो फोटो खिंचवाते समय चश्मा पहन सकते हो, लेकिन चश्मे पर चमक नहीं होनी चाहिए। यानी कि जो फ्लैश वगैरह जो लगती है वो चीज़ें फ़ोटो में नहीं होनी चाहिए। साफ और स्पष्ट आपकी फ़ोटो उसमें दिखनी चाहिए। काफ़ी लंबा चौड़ा पीडीएफ है दोस्तों, आप देख लीजिएगा। इसका पीडीएफ का जो है आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप और व्हाट्सएप ग्रुप में इसका पूरा पीडीएफ मिल जाएगा। व्हाट्सएप ग्रुप का जो है लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां जाकर के आप व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो। और इन भर्ती प्रक्रियाओं से संबंधित जो आगे की जो प्रक्रियाएं रहेगी वो आपको हमारे व्हाट्सएप ग्रुप से संबंधित मिलती रहेगी और यूट्यूब पे भी आपको समय समय पर मिलती रहेगी। शुल्क की अगर दोस्तों बात करें तो पाँच सौ रुपये सामान्य के लिए रहेगा, ईडब्ल्यूएस के लिए साढ़े तीन सौ रुपये रहने वाला है और इसी के अलावा जो महिला वर्ग है, S C S T category है, उनके लिए ढाई सौ रुपये यहाँ पे रखा गया है और टीएसपी एरिया का है तो उनके लिए भी ढाई सौ रुपये यहाँ रखा गया है। यानी बारह जिले के जो अभ्यर्थी है उनकी बात यहाँ पे की गई है। ठीक है दोस्तों, और फिर भी अगर आपकी कोई समस्या रह जाती है तो आपके लिए हमारा चैनल बिल्कुल हमेशा तैयार रहेगा। इन भर्तियों से संबंधित संपूर्ण जानकारी मिलेगी और कोई समस्या हो तो आप हमें नीचे कमेंट्स कर सकते हैं, हम आपके कमेंट्स का रिप्लाई ज़रूर करेंगे। ठीक है दोस्तों, और देख लीजिएगा काफ़ी लंबा चौड़ा पीडीएफ यहाँ पे रहने वाला है। ये देखिए सारी चीज़ें हमने फिर भी आपको क्लियर कर दी गई है और आगे हम वीडियो आपके लिए लाते रहेंगे दोस्तों। इन भर्तियों से संबंधित अगर आपको कोई भी समस्या रहेगी तो। ठीक है दोस्तों, आज के लिए इतना ही था और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को दोस्तों लाइक करें और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।